केबल लाइन या DTH का जो coaxial cable होता है यानी कि RG6 cable होता है, उसमें कैसे ये कनेक्टर बिना कोई क्रिम्पिंग टूल को यूज़ करके आपको लगाना है और फिर से ये जो कनेक्टर है इसको कैसे खोलना है, इस वीडियो में आपको without using any crimping tool आपको दिखाने वाला हूँ। तो देखिए, हम सबके घर में तो क्रिम्पिंग टूल नहीं होता है, लेकिन ये प्लायर ज़रूर होता है, वायर कटर ज़रूर होता है। तो पहले क्या करना होगा, आप इसको खोल के मैं आपको दिखाने वाला हूँ। पहले इसको खोलेंगे इस कनेक्टर को। तो देखिए, लेफ्ट हैंड से आपका जो प्लायर है उसको पकड़िए और जो राइट हैंड है उसमें से कोई भी बड़ा वाला छोटा वाला जो केबल का मतलब वायर कटर होता है उसको लेके ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे कीजिए। तो देखिए थोड़ा बहुत बाहर आ जाएंगे। पूरा बाहर निकालने के लिए और एक प्लायर्स का आपको ज़रूरत होंगे। तो देखिए ऐसे और एक प्लायर्स लिया और उसको बाहर की तरफ खींचा तो ये जो प्लास्टिक का जो मतलब ये लॉक करता है क्रिम्पिंग में, कंप्रेशन टूल मैंने बोल सकता हूँ, कंप्रेस करता है इस वायर को, तो वो बाहर आ गया। अब इसको डायरेक्ट आपको बाहर की तरफ ये जो ब्लैक वायर है आपको खींचेंगे तो ये बाहर नहीं आएंगे। इसको भी बाहर निकालने का और एक ट्रिक्स है। ट्रिक्स क्या है देखिए, पहले आपको जो कुछ मतलब एक 1 सेंटीमीटर होंगे तो उसमें आके ये जो जैकेट है ब्लैक जैकेट को आपको कट देना होगा। फिर से वही वायर कटर यूज़ करके मैंने जो पूरा का पूरा ब्लैक जैकेट है उस ब्लैक जैकेट को मैंने कट के बाहर फेंक दूंगा। तो क्या होंगे, इनसाइड का जो आपका जो कोर है वो बाहर आ जाएंगे। लेकिन यहाँ पे ध्यान पे रखिए कि आपको जो शील्डेड वायर है यहाँ पर देखिए जो माइनस पोल होता है उसको आपको नहीं पकड़ना है। जो एंटायर कोर होता है प्लास्टिक का उसको आपको लेफ्ट हैंड से एक प्लायर्स लेके उसको पकड़ना है और राइट हैंड से उस मिडल वाला जो प्लास्टिक कोर है, जो कॉपर कोर होता है, उसका इंसुलेटेड होता है, वो पूरा बाहर आ जाना चाहिए। तो ये देखिए पूरा बाहर आ गया है। आप क्या करना होंगे, आप थोड़ा थोड़ा करके जो भी वायर से ऐसे जो साइड वायर था उस वायर को आपको बाहर धीरे धीरे निकलना होगा। तो देखिए ऐसे थोड़ा थोड़ा करके अगर बाहर निकालेंगे तो इनसाइड का जो लॉक होता है वो लॉक ओपन हो जाएंगे, क्योंकि जो कंप्रेशन टूल है कंप्रेस करके पूरा का पूरा टाइट कर देते हैं। तो ऐसे पूरा आपको बाहर फेंक देना होगा जितना भी छोटा छोटा वायर है। फिर जाके फिर से आप ब्लैक जैकेट को अगर खींचेंगे अभी तब ये पूरा बाहर आ जाएंगे। देखिए पूरा इजीली बाहर आ गया है। तो फिर भी थोड़ा थोड़ा वायर है तो वायर सबको फेंक देना है और पूरा क्लीन हो गया। और अब फिर से ये जो आपका सॉकेट है RG6 फिर से किसी और वायर में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पूरा क्लीन हो गया है और जो प्लास्टिक का सॉकेट है वो भी बाहर आ गया है। तो चलिए अभी आपको दिखाने वाला हूँ कैसे ये सॉकेट फिर से RG6 cable यानी कि coaxial cable में लगाना है।
Don't forget to subscribe Som Tips and hit the bell icon to get notification of future videos.
तो देखिए मेरे पास rg6 का सीरीज 6 बोल के एक DTH का केबल है, ये DTH का केबल है, यहाँ पर आप देख सकते हैं DTH लिखा है। तो इसमें मैं आपको उसी जो कनेक्टर था rg6 फिर से कनेक्ट करके दिखाने वाला हूँ without using any compression tool, crimping tool. तो देखिए क्या करना होंगे, फर्स्ट आपको उस वायर को लेना होंगे और उसको वायर को ठीक से मतलब इन पूरा क्लीन करके कट करना होंगे। तो इसके बाद आपको एक छोटा सा स्केल यानी कि रूलर की ज़रूरत होंगे, क्योंकि इसमें स्टैंडर्ड एक लेंथ होता है। फर्स्ट जो 1 सेंटीमीटर का 10, फर्स्ट 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 10 millimetre, तो आपको यहाँ पे 8 मिलीमीटर का पूरा कट कर देना होगा। मतलब सिर्फ और सिर्फ कॉपर वायर ही बच के रहना चाहिए और पूरा जो इंसुलेटेड कोर है, जैकेट है, सब कुछ आपको कट कर देना चाहिए। तो ऐसे एक छोटा सा नाइफ लेंगे, इस नाइफ का कीमत है अराउंड 10 रुपीज़, तो आप घर में बहुत ईजिली कर सकते हैं। तो क्या करना होगा, फर्स्ट 8 मिलीमीटर आप लीजिए, स्केल पे मार्क कीजिए और पूरा का पूरा बाहर फेंक दीजिए। तो देखिए सिर्फ और सिर्फ कॉपर वायर ही यहाँ पर बच के रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत ही शाइनिंग कर रहा है, तो कॉपर भी बहुत ही अच्छा है, तो ये बहुत ही अच्छा कट हो गया है। आप क्या करना होगा, फिर से आपको वही रूलर को लेना होंगे। अब इसमें जो ब्लैक जैकेट है इसमें 6 मिलीमीटर का एक मार्क करना होगा। 6 मिलीमीटर में अभी क्या कट करना मतलब ओनली ब्लैक जैकेट, कोई भी इनसाइड का वायर नहीं, कुछ भी नहीं, सिर्फ और सिर्फ ब्लैक जैकेट का भी मैं कट करना हूँ। सो इस बार बहुत ही सावधानी से आपको ब्लैक जो जैकेट है उसको कट करना है उसी नाइफ से। तो देखिए एक बार पूरा सर्कुलर कट किया, फिर उसके बाद एक लंबा वाला कट कर रहा हूँ। देखिए मैं धीरे धीरे जैसे कर रहा हूँ वैसे ही आपको करना है। तो हो गया। अब इसको क्या करना है, देखिए इसको अगर आप थोड़ा बाहर बाहर खींचेंगे तो इजीली ब्लैक जैकेट बाहर आ जाएंगे, इनसाइड का कोई भी वायर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होंगे। देखिए मैंने कट किया, कोई भी वायर इसमें कट नहीं हुआ। तो अभी एक क्या है, थोड़ा एक टावल लेना होगा, टावल लेके इसको पूरा पूछना होगा, क्योंकि इसके अंदर रहता है जेल, ये वाटर ब्लॉकिंग जेल है। मतलब इसमें पानी अगर अंदर आ भी जाए तो ऊपर से नीचे तो ये वायर जाता है, तो अगर किसी जगह ब्लैक जैकेट में कोई छेद हो गया तो थोड़ा बहुत पानी अंदर आ गया तो पूरा वायर के अंदर पानी सर्कुलर हो जाएंगे, तो पूरा वायर खत्म हो जाएंगे, इसमें रस्ट पड़ जाएंगे, कंटिन्यूटी में डिक्रीज हो जाएंगे। तो इस सब से बचने के लिए ये लोग क्या किया है, एक जेल लगा दिया है जो वाटर ब्लॉकिंग जेल है। कट भी हो गया तो पानी अंदर नहीं आएंगे। और ये 2008 का वायर है, अभी 2019 चल रहा है, तो 10 साल से ऊपर हो गया, अभी भी ये जेल सूखा नहीं है और वायर पूरा ठीक ठाक है, वायर में कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। तो इसीलिए ये लोग जेल यूज़ करते हैं। तो ये सब हो जाने के बाद देखिए मैं जैसे फ्लावर होते हैं, फ्लावर ऐसे ही मैं इसका जो वायर होता है उस सेकेंड वाला वायर को बाहर की तरफ खींचा तो उल्टा साइड में ये जो वायर है आ गया। अभी क्या करने वाला, उस जैकेट को इन जो कंप्रेसर प्लास्टिक कैप है उस सबको एक साथ लगा के पीछे की तरफ खींचना होंगे। तो पहले एक बार थोड़ा कर लीजिए। तो अगर आप 8 और 6 मिलीमीटर जैसे कि स्टैंडर्ड लेंथ बोला, अगर उसी हिसाब से अगर काटेंगे तो कोई भी वायर पीछे की तरफ बाहर नहीं आएंगे। तो अभी क्या करना होगा, लेफ्ट हैंड से फिर से प्लायर को जैकेट से मतलब वो जो कनेक्टर है उसको पकड़िए और राइट हैंड से आपको बहुत ज़ोर से इसको अंदर की तरफ डालना होगा। तो देखिए ऐसे बहुत ज़ोर से अंदर की तरफ डाला तो ये देखिए फिट हो गए। और यहाँ पर देखिए थोड़ा बहुत जो है कॉपर वायर बाहर है। अभी मैं क्या करने वाला हूँ, मल्टीमीटर से कंटिन्यूटी टेस्ट करने वाला हूँ। तो देखिए कंटिन्यूटी पहले टेस्ट कर लिया हूँ इस वायर का। अभी देखिए पहले माइनस और प्लस का आपका कंटिन्यूटी टेस्ट करना है। अगर साउंड आया तो आपका वायर का कनेक्शन खराब है, शॉर्ट सर्किट है। अगर साउंड नहीं आ रहा है, जैसे यहाँ पर 0 है और साउंड भी नहीं आ रहा है प्लस और माइनस के बीच में, तो वायर पूरा ठीक ठाक कनेक्टर कनेक्ट हो गया। अभी वायर का एक एंड से दूसरे एंड का कंटिन्यूटी मेजर करेंगे। तो एक का कपर वायर लिया और दूसरी साइड का जो आउट है उसमें कपर वायर लिया। तो देखिए साउंड आ रहा है और जो रेजिस्टेंस है बहुत ही कम है, 13-14 मीटर का वायर है, इसमें रेजिस्टेंस सिर्फ 1 ओम 1.5 ओम ऐसे आ रहे हैं, तो बहुत ही कम मैं बोल सकता हूँ इसका रेजिस्टेंस है। मतलब ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी का वायर है, आपका कनेक्शन भी बहुत ही अच्छा हो गया। तो ये प्लस का टेस्ट हो गया। अभी मैं माइनस यानी कि जो ग्राउंड बोल सकते हैं आप, जो आउटर सरफेस है उसका कनेक्शन टेस्ट कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा रास्ट है तो इसीलिए नहीं आ रहा है, तो इसको आप सैंड पेपर से एक बार छीन लीजिए तो हो जाएगा ठीक ठाक। तो देखिए 0.9 ओम ये भी ठीक ठाक है, मतलब दोनों प्लस माइनस दोनों ही ठीक ठाक है। तो ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसी ही और हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं मिलता हूँ आप लोगों के साथ बहुत ही जल्द, तब तक के लिए बाय।